Hello everyone, I am Ayesha from National Academy of Fire and Safety. तो आज का जो टॉपिक है वो है hazardous waste. ठीक है, hazardous waste का कैसे मैनेजमेंट किया जाता है, उसकी हैंडलिंग कैसे की जाती है, इनके बारे में बताया गया है इसमें, जो कि रूल बना था 1989 में। ठीक है, अब कोई भी मटेरियल होता है hazardous मटेरियल, अब वो वेस्ट तो बन ही जाता है ना, जब उसका नहीं यूज़ हो रहा है या फिर किसी काम में नहीं आ रहा है तो वो एक तरीके का वेस्ट बन गया। अब वो है तो hazardous, तो आप उसे कैसे मतलब डिस्पोज करेंगे। ठीक है, इनके बारे में कुछ रूल्स में बताया गया है कि अगर आप ये ले रहे हैं, ऐसा मटेरियल आपके पास है तो क्या-क्या आप कर सकते हैं उसको स्टोर करने के लिए। ठीक है, तो इसके बारे में मैं आपको बताऊंगी। तो सबसे पहले तो hazardous मटेरियल क्या होता है। hazardous मटेरियल देखिए कोई भी हो सकता है, वेस्ट जो है वो कोई भी हो सकता है। ठीक है, जैसे कि रेडियो एक्टिव वेस्ट हो सकते हैं, केमिकल वेस्ट हो सकते हैं, कोई भी टॉक्सिक वेस्ट हो सकते हैं। ठीक है, explosive मटेरियल्स हो सकते हैं। अब वो तो यूज़ आप पहले अपने काम में कर रहे थे तो वो मटेरियल था, अब नहीं आप यूज़ में ले रहे हैं तो भी वेस्ट बन गया। अब वो आपके काम में नहीं आ रहा है अभी इस टाइम पे, तो आप क्या करें, उसका कैसे उसको हटाएं। अगर आपको काम में लेना है तो उसे स्टोर कैसे करके रखें, क्योंकि है तो hazardous ना, तो आपको स्टोर कैसे करना है इसके बारे में इस रूल में बताया गया है। ठीक है, तो सबसे पहले तो hazardous मटेरियल ख़तरनाक चीज़ें होती हैं, कुछ ख़तरनाक मटेरियल जो कि जल्दी आग पकड़ लेते हैं या हार्मफुल रहते हैं लोगों के लिए। अगर आप वो यूज़ कर रहे हैं तो उसके प्रिवेंशंस आपको लेने पड़ते हैं, पीपीईज पहननी पड़ती हैं। तो इस तरीके के मटेरियल से हम कैसे बचें, कैसे उसे स्टोर करें, ठीक है, उसके बारे में बताया गया है। देखिए, तो सबसे पहले तो hazard waste क्या होता है हमें पता चल गया। अब ड्यूटीज़ क्या हैं उसको स्टोर करने की और डिस्पोजल करने की, यानी कि डिस्पोज करने की hazard waste को। ठीक है, रूल जो है वो इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के लिए भी बनाया गया है। ठीक है, ये जो मूवमेंट है, ट्रांस बाउंड्री मूवमेंट है, एक जगह से दूसरी जगह उसे ले जाया जा रहा है, इसके लिए भी है। ठीक है, रिसाइकलिंग और रीयूज़ कैसे आप इसे करेंगे उसके लिए रूल बनाया गया था, क्योंकि कोई भी मटेरियल ऐसा hazardous तो आपको उसके रूल्स भी फॉलो करने होंगे, जिसकी वजह से ऐसा ना हो कोई भी environment को इससे हार्म हो। ठीक है, तो उसके बारे में इस रूल में बताया गया है। अब देखिए, जैसे कोई hazardous मटेरियल है, वेस्ट है, ठीक है, उसको अभी आपको स्टोर करके रखना है, तो सबसे पहले तो आपको स्टोर अगर करना है तो आपके पास स्टोर परमिट होना चाहिए कि ये परमिटेड है, 90 डेज़ से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए वो, तो ही आप उसे रख सकते हैं। ठीक है, उसके बाद अगर आपके यूज़ में नहीं आ रहा है तो आपको उसे कैसे रिसाइकलिंग करवानी है उसकी, अगर आपको रखना है पहले तो, तो आप क्या करेंगे, उसे कोई क्लोज्ड प्लेस पर, क्लोज्ड या कवर्ड एरिया में उसे रखेंगे। ठीक है, स्टोर्ड अगर आपको ऑन साइट करना है तो आप बैग्स में, कंटेनर्स में, कवर्ड एरिया पे उसे रख सकते हैं। ठीक है, पर आपको ये याद रखना है कि जो भी वेस्ट है उसको अभी स्टोर करना है, आपके काम में आ रहा है तो, पर नहीं आ रहा है तो उसको रिसाइकिल कैसे करना होगा, वो आपके जो टर्म्स एंड कंडीशंस रहती हैं hazardous waste के साथ कि इस मटेरियल को आपको इस तरीके से डिस्पोज करना है, डिस्पोजल करना है, उसकी टर्म्स के अकॉर्डिंग ही आपको उसे डिस्पोज या रिसाइकिल करना होगा, ठीक है। जो भी मटेरियल या जो भी मटेरियल है उस मटेरियल को आपको स्टोर करना है तो आपके पास परमिट होना चाहिए, ठीक है। कवर्ड एरिया पे रखना है आपको उसको, ठीक है। उसके बाद जो भी आपकी प्रोसेस प्रोसेस है उस मटेरियल को लेके, जो भी आप मटेरियल यूज़ कर रहे हैं उसके एम एस डी एस रहता है, ठीक है। एम एस डी एस के हिसाब से ही आपको उसे स्टोर करना है और अगर आपके यूज़ में नहीं आ रहा है तो उसे कैसे डिस्पोज करना है उसमें लिखा रहता है, उस तरीके से ही आपको उसको हैंडल करना होगा, ठीक है। तो ये रूल ये कहता है कि कोई भी सामान जो है, कोई भी ऐसा hazardous waste जो है वो आप ऐसे ही बाहर ना डिस्पोज करें। जो भी मटेरियल रहता है उसकी एक शीट रहती है जिसे एम एस डी एस बोला जाता है, उसके हिसाब से ही उसको हैंडल किया जाता है, ठीक है। जब आप यूज़ में ले रहे हैं तो, जब आपके यूज़ का नहीं है तो, तो आपको इस तरीके से उसमें ये भी लिखा रहता है ये मटेरियल इतने हज़, मतलब हाई रेटेड हज़ार्ड्स हैं इसमें, तो आप उसको कैसे स्टोर करें, ये सारी चीज़ें उसमें रहती हैं। तो जो भी मटेरियल आप यूज़ कर रहे हैं तो उसमें आपको देखना पड़ेगा कि इसकी स्टोरेज कैसे रखनी है हमें, उसकी डेटा शीट के अकॉर्डिंग आप उसे स्टोर कर सकते हैं, ठीक है। इसीलिए ये रूल बना था कि कोई भी ऐसा ना हो कि मान लिया कि अभी तो ये हमारे यूज़ में नहीं आ रहा है ये, तो हम ऐसी वेस्ट तो है ही कचरे में डाल दिया, या मान लीजिए रिवर है उसी में ही उसको बहा दिया, ड्रेन आउट कर दिया, तो ऐसी चीज़ें नहीं करनी है। अब कोई भी hazardous waste में क्या रहेगा, देखिए जैसे कि मान लीजिए अब वो आपके काम में नहीं आ रहा है तो हो तो वो वेस्ट गया, पर फिर भी आप सोच रहे हैं इनकेस काम में आ सकता है, तो आपको उसकी एक्सपायरी देख देखते रहनी होगी, वैलिड पीरियड तक कब तक है, ठीक है। मेंटेन करके रखने होंगे रिकॉर्ड्स उसके, जो भी सामान आप यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। जो भी आपकी लीगल कंप्लाइंसेज है उसके हिसाब से आपको उस मटेरियल की पूरी डॉक्यूमेंटेशन करके रखनी होगी, ठीक है। ऐसा ना हो उसके कारण आपकी इंडस्ट्री में, आपके वर्क प्लेस पे बड़ा सा बड़ा एक्सीडेंट हो जाए, ऐसा कुछ ना होने पाए। इस वजह से आपको ये hazardous waste, पहले जो भी आपके hazardous मटेरियल है उनको स्टोर अच्छे से करना है। वेस्ट है अगर आपको नहीं लग रहा है कि ये आपके काम में आने वाले हैं तो उसको स्टोर कैसे करके रखना है, ये सारी चीज़ों पर आपको ध्यान देना होगा, ठीक है। तो इसलिए ये रूल बनाया गया था कि कोई भी ऐसा hazardous मटेरियल होते हैं तो उसे हम कैसे हैंडल करें। इसके लिए एम एस डी एस जो रहते हैं इनके बारे में भी मैं आपको बताऊंगी जब हम एम एस डी एस की बात करेंगे तब। पर वो उससे क्या होता है, उसमें जो एम एस डी एस रहते हैं उसमें जो भी आप मटेरियल ले रहे हैं hazardous मटेरियल, तो उसमें ये बताया जाता है कि आप जो भी मटेरियल यूज़ कर रहे हैं उसे कैसे यूज़ करना है, उसकी स्टोर कैसे करना है, कितने आ, कितना एक्सप्लोजन है ये इस मटेरियल में, सारी चीज़ें उसमें आती हैं। तो हमें ये ध्यान रखना होगा कि ऐसा कोई भी hazardous waste जो उसकी वजह से हमारे environment को कोई हार्म ना हो, हमारी वर्क प्लेस को कोई हार्म ना हो, हमारे जो पर्सनस या पीपल हैं उनको कोई हार्म ना हो। तो ये सारी चीज़ें देखी जाएँ, इसके लिए ये रूल बनाया गया है। अब ये सारे जो परमिट वगैरह हम लेंगे तो ये लेना भी ज़रूरी है, ठीक है। तो इसलिए जो इंडस्ट्री में जो भी Fire and Safety से आ, रहते हैं डिपार्टमेंट से, तो वो इस मटेरियल की सारी चेकिंग कर लेते हैं, डॉक्यूमेंटेशन बना के रख लेते हैं, जिससे कि कि कोई भी ऐसा मटेरियल हो तो हम उसको लेके थोड़ी केयरफुलनेस बना के रख सकें। कोई भी अगर ऐसा मटेरियल यूज़ किया जा रहा है या स्टोर किया जा रहा है इंडस्ट्री में या वर्क प्लेस पे, तो हमें ध्यान रहे कि ये ऐसी जगह है, हमें यहाँ पे सावधानियाँ रखनी है, ठीक है। कोई भी ऐसी अनसेफ एक्ट ना बने, अनसेफ कंडीशन ना बने, इन चीज़ को देखते हुए ये सारे टर्म्स कंडीशंस बनाई जाती हैं। लीगल कंप्लाइंसेस जो रहते हैं उनके हिसाब से आपको ये सारी चीज़ें करनी होती हैं, ठीक है। तो आज ये मैंने आपको hazardous waste के बारे में बताया। So thank you.